नमस्कार दोस्तों, स्टडी विद happiness में आप सभी का स्वागत है। और दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग बात करेंगे एआरओ भर्ती की। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो पसंद आए तो अंत में लाइक भी कर सकते हैं। दोस्तों एआरओ की जो भर्ती है वो निकली है उत्तर प्रदेश राज्य विद्युत उत्पादन निगम लिमिटेड में। दोस्तों आपको ये आवेदन करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, इस वीडियो के अंत तक इसका भी जवाब मिल जाएगा, तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा अगर आप इस पोस्ट के इच्छुक हैं तो। दोस्तों ये जो एडवर्टाइजमेंट है ये आपको ऑफिशियल वेबसाइट UPRVUNL.org पे RICRUITMENT सेक्शन में मिल जाएगा। अब मैं इसे आपको ओपन करके दिखा देता हूँ। इसमें मल्टीपल पोस्ट के लिए वैकेंसी निकली है दोस्तों, तो इसे डाउनलोड कर लेते हैं। और डाउनलोड करने के बाद अब आप यहाँ पर देखिए कौन-कौन सी वैकेंसी है। सहायक अभियंता की है, इसके अलावा लेखाधिकारी की है दोस्तों, staff nurse, pharmacist, technician grade 3। तो जितनी भी वैकेंसी हैं आप अपने हिसाब से चुन सकते हैं, मगर जो समीक्षा अधिकारी की वैकेंसी है उसके बारे में डिटेल में मैं आपसे चर्चा करूंगा। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं इसका वेतनमान कितना होगा। इसका जो वेतनमान है दोस्तों एआरओ का, वो लेवल 6 की नौकरी है, बयालीस सौ ग्रेड पे आप मान सकते हैं। और जो बेसिक होगी इसकी वो होगी 36,800। सैलरी की अगर हम बात करें लगभग दोस्तों छियालीस से सैंतालीस हज़ार के बीच में आपको इसमें सैलरी मिलेगी। और इसमें जो पोस्टिंग है दोस्तों वो भी आपकी लखनऊ में रहेगी। आप देख सकते हैं जो ये है शक्ति भवन विस्तार, 14 अशोक मार्ग, लखनऊ। ठीक है, तो जो लखनऊ के अभ्यर्थी हैं उनके लिए अच्छा मौका हो सकता है ये। अब बात करते हैं इसकी योग्यता की। इसमें योग्यता क्या है, शैक्षिक योग्यता अगर हम बात करें दोस्तों तो पहला पॉइंट, सारे पॉइंट हम एक एक करके देख लेते हैं। पहला पॉइंट ये है कि ये degree of university establish by law in India और other equivalent qualification recognise by the state of government. तो इसका मतलब ये है कि कोई भी आपके पास डिग्री होनी चाहिए। अब कई लोग मालूम है क्या समझते हैं, क्योंकि ये हिंदी में नहीं है, कई लोगों का ये मानना है कि ये लॉ में मांगा है, यानी कि एलएलबी मांगी गई है। दोस्तों इसका मतलब ये है कि ऐसी यूनिवर्सिटी जो कि किसी लॉ के द्वारा, किसी नियम कानून के द्वारा जो है वो स्थापित हुई हो, बात इसकी चल रही है। और यहाँ पर चाहे आपके पास बीए हो, बीकॉम हो, कोई भी डिग्री हो, सभी मान्य होंगी इसमें। फिर बात करते हैं हम टाइपिंग स्पीड कितनी होनी चाहिए। 20 की स्पीड होनी चाहिए दोस्तों हिंदी की, इंग्लिश की होनी चाहिए 25 की, ये बता रखा है। तो देखा जाए तो स्पीड बहुत कम मांगी गई है। अगर आप यूपी की दूसरी भर्तियों में देखें तो जो यहाँ पर हिंदी की टाइपिंग है वो 25 मांगी जाती है और इंग्लिश की कम से कम 30 मांगी जाती है। तो यहाँ पर रिलैक्स कर रखा है टाइपिंग में काफ़ी। उसके बाद बात करते हैं good experience of working on computer. Computer पे काम करने का एक अच्छा एक्सपीरियंस होना चाहिए, मगर इसके लिए कोई सर्टिफिकेट नहीं मांगा है कि सर्टिफिकेट लेके आइए, या फिर कंप्यूटर का कोई डिप्लोमा नहीं मांगा गया है। फिर बात करते हैं दोस्तों चौथी जो चीज़ है वो ये है कि preference shall be given to those having experience in HR of any government institution.
अगर आपको ह्यूमन रिसोर्स का कोई एक्सपीरियंस है गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन में तो आपको प्रीफरेंस दी जाएगी। मगर दोस्तों प्रीफरेंस तब दी जाती है जब दो लोगों के नंबर बराबर होते हैं। ये कोई मैंडेटरी नहीं है कि ये होना ही चाहिए, ठीक है। तो अगर आपके पास नहीं भी है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। अब हम बात करेंगे दोस्तों इसके अंदर इसका सिलेबस क्या रहने वाला है और आपको ये फॉर्म डालना चाहिए या नहीं। एज की अगर हम बात कर लें दोस्तों, एज है इसमें 21 से लेकर 40 साल तक, ठीक है। और जो भी कैटेगरी है उनको अपना उत्तर प्रदेश सरकार जो भी देती है एज रिलैक्सेशन वो आपको मिलेगा ही। एस सी एस टी के लिए 5 साल है और ओ बी सी के लिए जो है आपको 3 साल। फिर हम बात करते हैं एग्ज़ाम सिलेबस की दोस्तों। अभी और हाँ, ये जो एग्ज़ाम है ये कंप्यूटर बेस्ड होने वाला है, यानी कि ऑनलाइन होगा ये वाला एग्ज़ाम आपका। टंकण परीक्षण, टंकण परीक्षण में देखिए दोस्तों पहले से ही हिंदी का फॉन्ट बता रखा है, ये बात अच्छी है कि कृतिदेव 14 या फिर 16, इन दोनों में से आपका टाइपिंग टेस्ट होगा। और दोस्तों अब इन दोनों में ज़्यादा डिफरेंस तो नहीं है, तो आप कृतिदेव में अगर टाइपिंग करते हैं तो आप ये कर सकते हैं, चाहे इसमें कोई भी दूसरा भी आ जाए। अब दोस्तों देखिए यहाँ पर कितना बुलाया जाएगा। सबसे पहले क्या होगा, पहले सीबीटी होगा, फिर आपका एक डिस्क्रिप्टिव एग्जाम होगा, फिर टंकण परीक्षा होगी, अभिलेख परीक्षण यानी कि आपके डॉक्यूमेंट का वेरिफिकेशन होगा, और शॉर्ट लिस्ट करने के बाद में दोस्तों 3 गुना अभ्यर्थियों को कंप्यूटर पर टाइपिंग होगी। और ये अनिवार्य है, अगर आप इसमें नहीं जाते हैं तो एक तरीके से फेल ही हैं, और दोनों को क्वालिफाई करना है, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अब बात करते हैं इसके सिलेबस की, इसका सिलेबस क्या होने वाला है। दोस्तों अब हम सिलेबस पे आ गए हैं। पहला पार्ट क्या है इसका, पहला पार्ट है इसका 100 ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन जो कि एचआर नॉलेज को रिलेटेड होंगे। तो दोस्तों अगर आप सिर्फ और सिर्फ जनरल एग्जाम की तैयारी करते हैं जिसमें जीएस, रीजनिंग, इंग्लिश, हिंदी यही सब टॉपिक पूछे जाते हैं, तब तो अच्छा है, तब तो मतलब ये वाला एग्ज़ाम जो है आपको काफ़ी हैवी पड़ सकता है क्योंकि 100 क्वेश्चन आने वाले हैं। और जो जनरल नॉलेज और इंग्लिश की अगर बात करें तो मात्र 25-25 क्वेश्चन है, यानी कि इसका वेटेज जो है बहुत कम हो जाता है जो जनरल तैयारी करने वाले लोग होते हैं। अगर आपको, अगर आपने एमबीए किया है एचआर से, या फिर आपके पास ऐसी कोई डिग्री है, या फिर आप पढ़ाई करने के लिए तैयार हैं इसकी अलग से, क्योंकि दोस्तों इसका सिलेबस भी आसान नहीं होगा, इसमें भी बहुत मजकमारी करनी पड़ेगी आपको, जिसके बाद जो है आप इस सब्जेक्ट को समझना स्टार्ट करेंगे। मगर जिसने साधारण स्नातक किया हो उसके लिए ये वाला टॉपिक जो है काफ़ी हैवी पड़ सकता है। तो दोस्तों फीस बहुत ज़्यादा है, सोच समझ के डालिएगा अगर आप इस फॉर्म को डालना चाहते हैं तो, वरना देखिए वीडियो बनाने में तो कुछ नहीं है, हम तो वीडियो बना देंगे और कह देंगे फॉर्म डाल दो, मगर क्योंकि पैसे आपके खर्च होने वाले हैं, इसके तैयारी आपको करनी है, आपको सोचना समझना है कि क्या आपकी पॉकेट अलाउ करती है कि अगर इसमें नहीं भी हुआ। और सबसे बात चीज़ है दोस्तों कि इसकी तैयारी आपको इसके लिए अलग से ही तैयारी करनी पड़ेगी, ये वाला जो टॉपिक है जो कि बाकी किसी कंपटीशन में आपको काम नहीं देगा। फिर है पार्ट थ्री। पार्ट थ्री में क्या होगा, 3 टॉपिक पर आपको ऐसे लिखना पड़ेगा, बोथ इन हिंदी और इंग्लिश।
तो इसका मतलब ये है कि आपको आंसर राइटिंग की भी ज़बरदस्त नॉलेज होनी चाहिए। अगर आप आंसर राइटिंग आपकी इतनी अच्छी नहीं है तो और भी मल्टीपल चॉइस के एग्ज़ाम हैं, ठीक है। तो ये इसका सिलेबस रहने वाला है पूरा। और दोस्तों आवेदन कैसे करना है वो तो आपको ऑनलाइन जाकर करना ही होगा। फ़ीस मैं आपको बता देता हूँ इसकी फ़ीस कितनी होगी। फ़ीस के बारे में नीचे दिया होगा इसमें, हाँ फ़ीस पे आ जाते हैं हम यहाँ पर। हाँ ये बता रखा है कि फॉर्म कब से स्टार्ट होगा, ये सात तारीख से तो पहले फॉर्म स्टार्ट होगा। अंतिम तारीख है दोस्तों छः तारीख, यानी कि छः अप्रैल। तो ये है इसका। और इसमें जो फ़ीस है दोस्तों वो हज़ार रुपये है। अभी मैं दिखा देता हूँ आपको, इसी एडवर्टाइजमेंट में मैंने कहीं पढ़ा था। चलिए आप देख लीजिएगा, फ़ीस काफ़ी इसमें ज़्यादा है। और अगर आप डिस्क्रिप्टिव एग्ज़ाम के लिए आप तैयार नहीं हैं तो अभी यूपीपीसीएल के अंदर भी जो है वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी, या फिर जो हमारा इलाहाबाद हाई कोर्ट है उसके अंदर भी जो है आपको वैकेंसी देखने को मिलेंगी एआरओ की, जिसमें सिर्फ और सिर्फ ऑब्जेक्टिव टाइप एग्ज़ाम होगा और टाइपिंग होगी, ठीक है। देखिए दोस्तों दस वैकेंसी हैं मात्र, जनरल के लिए पाँच, ओबीसी के लिए दो, एससी के लिए दो और ईडब्ल्यूएस के लिए एक। तो अब आपको विचार करना है कि आपको ये फॉर्म डालना है या नहीं। अगर आपने एचआर से रिलेटेड कोई डिप्लोमा या डिग्री की है तो ये मान लीजिए कि ये फॉर्म आप ही के लिए निकला है। और अगर इस तरीके की डिग्री नहीं है आपके पास कोई और इस तरीके की नॉलेज नहीं है तो बहुत सोच समझ के इस फॉर्म को डालना है, अदरवाइज़ हो सकता है कि पैसे भी ख़राब हो जाएं। ठीक है दोस्तों, तो जल्द मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में। और एक जानकारी और, सामान्य ज्ञान के लिए हम डेली रात को Monday to Saturday live mock test कराते हैं सामान्य ज्ञान का। अगर आप चाहें तो उस समय पर यूट्यूब पर लाइव आकर हमारे साथ उस टेस्ट का हिस्सा बन सकते हैं। जल्द मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।